जैसरी कृष्णा दोस्तों जैसा कि आप लोगों ने मुझसे सवाल किया था कि सर एटोपले की इमेल्स को क्या आप अपनी वीडियो में दिखा सकते हैं या नहीं दिखा सकते हैं आटो प्ले की emails का screenshot अपने वीडियो में आप दिखा सकते हैं या नहीं दिखा सकते हैं तो मेरी जिम्मेदारी बनती है कि मैं अपने सभी चोटे भाईयों के सवालों का जवाब दू तो आज इस वीडियो में दोस्तों मैं इस सवाल का जवाब लेकर आ चुका हूँ क्या आप अपनी वीडियो में एटोपले की इमेल्स या उसके स्क्रीन साइट को दिखा सकते हैं या नहीं तो अभी दोस्तों आप मेरे चीमेल पर ही है और एटोपले की एक इमेल यहाँ पर मैं आपको खोल कर दिखा देता हूं दोस्तों क्योंकि मुझे मालूम है कि क्या हकीकत है ठीक है तो यहां पर देख रहांगे कि मैंने आटो प्ले से कुछ सवाल किये थे Dear Sir, Sir, Some Creators make video about आटो प्ले guidelines मतलब इसमें मैंने लिखा है कि क्या आटो प्ले की emails को अपनी वीडियो में दिखाना है या नहीं दिखाना है मैंने अपनी अर्निंग भी आप लोगों को साफ साफ दिखा दी थी तो आटो प्ले की reply आई है Thank you for contacting us. Users should not share emails that are confidential or data that should not be leaked and were sent to specific user their own information. ठीक है? इसमें इन्होंने साफ साफ लिखा है If an animal does not say confidential sent by autoplay, they are free to share. ठीक है? मतलब इसमें इन्होंने साफ साफ information दे दिये दोस्तों कि आप अपनी कोई confidential जैसे Gmail की link या autoplay की pins ये सब चीजें जो confidential होती हैं ये आपको नहीं दिखानी है और किसी को नहीं बतानी है ये तो जग जाहिर बात है दोस्तों ये तो छुपा कर रखने वाली ही चीजें होती है ठीक है? आटो प्ले की रही बात अगर email की तो आप इसको बिंदास एकदम अपने वीडियो में दिखा सकते हैं आपको कहीं कोई problem नहीं आएगी अगर problem आएगी तो मैं आपके साथ और आपके पास हूँ उमीद है ये जानकारी आपको जरूर पसंद आई होगी तो वीडियो को पसंद और लाइक से जरूर करिएगा मिलते किसी नहीं है बिटवित अब तक के लिए रादे रादे